ये माचिस का बिलकुल अनोखा खिलोना है। इसे बनाने के लिए खाली माचिस की टिपी, एक लंबी सुई, एक सिक्का, गोंद और थोड़ा सा धागा दरकार होगा। सबसे पहले माचिस का दराज निकाले और लंबी सुई की मदद से किनारों पर आमने सामने चारों सुराख बनाएं। दराज के पेंदे में थोड़ा सा गोंद लगाएं और इस पर एक दो रुपए का सिक्का चस्पा करें। सिक्का चस्पा करने का मकसद इसे भारी करना है। फिर एक माचिस की तीली ले इसके सिरों को हलके से छील कर नोक बनाएं। बिल्कुल नोकिना न बनाए फिर इस नोकिनी माचिस की तीली को दरास के दोनों सुराहों में फसा दे फिर एक मीटर लंबा धागा सुई में पिरूएं और इसे लकडी की मुखालिप सिम्त पुरूएं और इस धागे के दोनों सीरों पर एक एक लूप बना दे फिर दरास को पलट कर इस पर एक मकड़ी बना कर चस्पा कर दें अब खिलोना तयार है आप अगर धागे को कस्ट कर रखेंगे तो वो रूप जाएगा और थोड़ा धीला छोड़ने पर मकड़ी नीचे की तरफ फिसल जाएगा अब देखिए दो बारा कैसे नीचे आता है